गुड मॉर्निंग टो वन एन अल, मैसेफ जेगी त्रिवेदी और संस्क्रिट टीचर दोस्तों संस्क्रिट में लास्ट लेक्चर में हम बात कर रहे थे हमारे चैप्टर नूमबर 18 के बारे में जिसका नाम है स्कैटर्ड पल्स यानि कि मुक्तानी, मुक्तकानी लास्ट लेक्चर में दोस्तों हमने इसके एक से चार स्लोक का अभियास किया था आज हम स्लोक 5,6,7,8 के बारे में बात करेंगे आयो देखते हैं स्लोक नूमबर 5 इस वर्स इस रिडल जैसे हमने देखा कि श्लोक नूमबर 5 में भी एक रिडल है श्लोक नूमबर 4 में एक रिडल थी रिडल यानि कि प्रहे लिखा ये एक प्रहे लिखा है इस वर्स इस रिडल देखा कि वर्उक्ष के उपर फल को देखा और फल के उपर वर्उक्ष को देखा देखे फिर से इस वर्स इस रिडल the fruit is seen on the top of a tree and the tree itself is seen on the top of the fruit. Akaradi यह जो fruit है वह Akaradi है Akaradi Sakarant यह जानाती सहपंडित It has the letter A in the beginning and S in the end. It has the letter A in the beginning and S in the end. कि A से स्टार्ट होता है S इसके लास्ट में आता है फ्रेदे कि यह जानाती सहपंडित He who He who now This is a scholar जो भी इसे जानता है वह scholar है पंडित है तो इसका आंसर दोस्तों आता है The answer of the riddle is ananas जानी कि pineapple यह जो रीडल है इसका आंसर है दोस्तों pineapple तो यह जो नूबर चार में आंसर का अशोक यहाँ पर आंसर है pineapple ठीक है pineapple इसका आंसर है कि pineapple जो होता है वह जो top of the tree हाँ पर होता है pineapple fruit और pineapple fruit के जो उसका उपरी हिस्सा होता है वहाँ पर कुछ प्रुक्ष के पत्ते हम देख सकते है ठीक है और pineapple को संस्क्रीट में अननस कहा जाता है अननस तो अ कारादी से स्टार्ट होता है और कहता है कि सकारांत तो स परस्माप दोता है अननस तो यह हुआ पाइनेपल प्रुट के बारे में प्रहे लिए एक बार और इसका टनसलेशन देख लेजे यह हुआ नाव दिस इस अ स्कॉलर दा अनसर ऑफ दर ही डल आननस जाने की पाइनेपल ठीक है तो यह स्टोक यहाँ पर समाप दोता है बात करी है इसके ग्रामर की तो व्रुक्षास्यया ग्रे किम द्रस्टम प्रुस्टन पहले देख लेते तो व्रुक्षस्य अग्रे संधी विग्र पुछा जाए फलम तो फलम होगा अकारांत प्रत्मागृतिया एक वचल फलम फले फलानी फलम फले फलानी ठीक है तो फलाग्रे जैसे व्रुक्षा अग्रे यसे ही फलाग्रे व्रुक्षस्य अग्रे तो फल प्लस अग्रे फलाग यह भी शंदि विग्रे में बुचा जाता है ठीक है तो बस इतनी QWERश्टन इस लोक में आते हैं बात करती इस लोक नुबर 6 की यथा नैटी कहलासम नगम गान सरस्ति तथा नैटी कहलासम नगंगान सरस्ति जिस तरीके से माउंटेन कैलास पर गान सरस्थी हमें ले जाती है तथा नईती कैलासम उस तरीके से कैलास माउंटेन पर न गंगा न सरस्थी न तो गंगा न दी ले जा सकती है न तो सरस्थी तो दोस्तों ये जिस लोग है इसमें जो म्यूजिक है इसका पावर क्या है इसके बारे में हमें बात बताए गई है Neither the river Ganga nor Saraswiti takes on the mountain Kailas Mountain Kailas पर किते है कि न तो Ganga ले जाती है Saraswiti Neither the river Ganga nor Saraswiti take on the mountain Kailas as the art of music does जिस तरीके से music ले जाता है जिस तरीके से एक संगीत हमें ले जाता है Kailas परवत पर उस तरह हमें ना तो Ganga ले जा सकती है ना Saraswiti दोस्तों ये भी इस फ्लोग जो है वो आपको अर्थ विस्तार में पुछा जादा है यहां दोस्तों देखिया आप जो इसका हमके एकी पहली लाइन का अंतिम वाड है नगमगा नसरस्वती दूसरी लाइन में भी नगंगा नसरस्वती शंत है तो नगंगा नसरस्वती जो वाड है आपको ठीक से यहां देखना है कि न प्लस गंगा न गंगा तो उपर भी गंगा है न गंगा गंगा को नीचे की तरह कैसे लिखा ज़ता है अगर उपर भी हम उसे पढ़ सकते न गंगा उसके बाद न को अलग कर देते तो न गंगा न सरस्वती उपर भी हम देख सकते हैं ठीक है तो इसके बारे में बात करें, तो power of music is the theme of this verse. When we listen to really good music, it instantly transports our mind to heaven. We experience the ascetic, a dip into the scryed river. It is believed text used to heaven after we day. Music does it immediately. जिस तरीके से music से हमें जो सुख की प्राप्ति होती है, वो सुख की प्राप्ति यहां कहिलास पर जाने के समाने, तो यह जो music के द्वारा में जो power मिलता है, इसा power में कहीं और नहीं मिलता है. तो music का महत्व यहां पर दोस्तों बताया गया, और साथ-साथ में जो नगम गान सरसुती सब्द है, इसके बारे में भी बात बताई गई है. नगम गान सरसुती वर्ड को यहां पर अलग तरीके से प्रेस किया गया है दो अर्थ में इसे बताया गया है खास करके कि यहां नगम गान सरसुती में गान सरसुती शब्द यदि पूछा जाएं तो गौड़ेस सरसुती इंदे फ्राम अफ दू म्यूजिक आर्ट एं म्यूजिक केते उसे सश्की तक पुरुष समास में पूछा जाता है ठीक है और ग्रामर की बात करें तो नयती नयती तती तहनती प्रेजेंटेंस परसमें पदियानिया बुरुष एक रचेंग खास करके दो मैं आपको इसका फाइल भेज बूंगा दो आप सरल्टा से समझ सकेंगा आसा भी से ठीक है तो बात करते इस व्रुष साथ की नियुकी क्वेस्टन आंसर है जिसे हम्ने दूसरे इसलोग में देखा कि पहले विसके बात क्वेस्टन उसके बात आंसर यहाँ पर अंतरा तीसरा वो लास्ट में जो उसके चोथा चरहने इसमें आंसर दिया गया है देखे इस लोग को यदिष्ठी रह कस्य पुत्रह गंगा वहती की द्रशी अंसश्य सुभा कावास्ती धर्मस्य त्वरिता अगती ही ते इस वर्स इस कंटेंग त्री क्वेस्टन फॉलाओट बाइ रिस्पेक्टिव और वर्ड आंसर अफ देम ते ते कि वोज सन इस युदिष्टी रहा है ते आंसर धर्मस्य धर्मस्य यानि कि अफ यम धर्म दे गॉड ऑफ डैथ जो यम राज है उन्हें दर्मराज भी कहा जादा है युदिष्टीर है वो दर्मराज के संधी कुंता माता को जो तीन पुत्र हासिल हुए थे युदिष्टीर भीम और अर्जुन इसमें युदिष्टीर यम राज की कुरुपा से यम दर्ड गॉड दे गॉड ऑफ डैथ उसके आसेरवाज से पराप्त हुए थे भीम जो कि पवन देव की कुरुपा से उन्हें पराप्त हुए और अर्जुन जो इंद्र देव की कुरुपा से पराप्त हुए थे तो यहां पर क्वेस्टीर है वोस्तान इस युदिष्टीर कैते कि धर्मसि of young dharma, the god of death दूसरा question in what manner does the river Ganga flow कि Ganga की दर्शी वहती Ganga नदी वह किस तरह से बहती है, तो कहते कि तवरिता यानि कि fast what manner does the river Ganga flow, fast और थर्ड क्वेस्टन दूसरी लाइन में what is the beauty of a swan जो swan है, hans है उसकी beauty क्या है its gate उसकी जो गती है, उसकी जो चाल है उसकी गती है और वही उसकी beauty है तो यह रहाश लोक नुबर 7 जो की question answer के तोर पर है और इसका translation देखिया आप this verse contain three questions follow by the respective and one word answer of them one word में इसका answer दिया गया है whose son is yudhishthira dharmashya of yam dharma the god of death in what manner does the river ganga flow त्वरिता यानिके fast what is the beauty of a swan गती ही यानिके it gets तो यह हुआ जो तो स्लोक नुबर 7 यहाँ से question answer जा सकते कि युदिष्टि रह कस्य पुत्रह युदिष्टि रह धर्मस्य पुत्रह गंगा वहती की द्रशी गंगा वहती त्वरिता fast अंसस ये सुभा का वास्ती अंसस ये सुभा गति ही ठीक है और वास्ती वास्ती में देखे आप तो वा प्लस अस्ती वा प्लस अस्ती जो है संधी विग्र में पुछा जाता है ये भी याद रखना है जैसे नास्ती होता है वेसा है वहाँ वास्ति है ठीक है तो बात करते है स्लोक नुबर एट की स्लोक नुबर हांट जिसमें सारे समास के नाम आप देख सकते है कि द्वंद्वो दिगूरपी च अहम मत गेहे नित्यम अव्याई भाव तत पुरश कर्मधारय येन अहम स्याम बहुरही तो यहाँ दोस्तों आप गुजरादी में भी समास पढ़ते हैं ठीक हैं सब समास के नाम आप द्वंद्वो दिविगू अव्याई भाव तत पुरुश कर्मधारय ये बहुरही तो केते हैं कि I am द्वंद्व मैं द्वंद्व हूं द्वंद्व यानि कि a couple a married person द्वंद्व जो युगम होता है जिसे हम केते couple a married person हुने द्वंद्व कहा जाता है I am द्वंद्व a couple a married person द्विगू I have two द्विगू द्वी यानि कि two I have two यानि कि हम दो लोग है द्विगू I have two also in my house there is always a state of expenditure my house is of my house there is always a state of no expenditure कि मेरा जो house है यहां पर जो खर्च करने के लिए कुछ भी नहीं है कहते कि oh man oh tat purush यानि कि oh man do something by which I shall be बहु रही कि तु मुझे कुछ ऐसा काम दे दो कि जिसे मैं बहु रही हो सकू कि oh man do something by which I shall be बहु रही a man having plenty of rice grains rice grains कि बहु रही जिसे में केते कि rice grains plenty of rice grains बहु दान्यवान बहु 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 रही है यस यस बहु रही तो यह पर दोस्तो एक बात बताएगी है कि imagine a poor man going to the king receiving the verses composed by him in which the names of almost all type of compounds are woven what does the man I am married I have two son to feed I have no source of income so there is always poverty or the state where is there is possibility of expense यानि कि अव यही भाव so that do something that will make me rich even the grammar can be a raw material for poetry तो यहां से दोस्तो आपको question पुछा जाए तो इस तरीके से पुछा जाता है question कि कह पुरुष अह भावरी ही भावती कर्मना पुरुष अह भावरी भावती जो पुरुष कर्म करता है वह भावरी बनता है इस तरीके से यहां एक टेक्शिल question पुछा जाता है उसके बाद बात करें तो grammar में द्वीगुर अपी जो बाड़ है द्वीगु हू प्लस अपी संधी में पुछा जाए चाव प्लस हम तो चाहम यह भी पुछा जा सकता है तो आप आसानी से इसके उटर दे सकते है और इसके साथ दोस्तों यह जो हमारा chapter है यह समापत होता है इसकी 8 स्लोक भी समापत होते एक बार और स्लोक नुमर 8 का translation आप यहां देख सकते है और यहां से आप पढ़ दे सकते है इसकी जो पीडिएप फाइल एक रिसन आंसर और ट्रांस्क्लेशन की कि मैं आप लोगों को बेज़ दूगा यदि आपको इसमें कोई question हो तो आप school के वक्त में मुझे call कर सकते है या every time मुझे message करके भी पूछ सकते है अस्तु